Redmi 8A Call Recording Setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube चैनल पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने Xiaomi के डिवाइस पर कॉल रिकॉर्डिंग सेट कैसे कर सकते हैं। तो ऑटोमेटिकली भी आप कर सकते हैं, मैनुअल सेटिंग भी आप कर सकते हैं। तो कैसे यह काम करते हैं आइए देखते हैं आज के इस वीडियो पर। तो वीडियो को देर ना करते हुए जल्दी से शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज आप ज़रूर से कर लेना। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं और देखते हैं यहाँ पर कैसे हम जो है कॉल रिकॉर्डिंग सेट कर सकते हैं। तो दोस्तों ऑटोमेटिक पहले हम देखते हैं यहाँ पर कैसे हम कर सकते हैं, ठीक है। उसके लिए हमें जो है जाना है अपने फ़ोन के डायलर पर, उसके बाद थ्री लाइंस पर क्लिक करना है, सेटिंग पर जाना है और लास्ट में दोस्तों आपको मिलेगा इस तरह का इंटरफेस। तो आपको जाना है कॉल रिकॉर्डिंग पर। सबसे पहले ऑन कर दीजिए आपका call recording notification, call record automatically on कर दीजिए और उसके बाद आप ऑल नंबर्स को एक साथ भी रिकॉर्ड कर सकते हैं। इनकमिंग आउटगोइंग सभी कॉल जो आपके फ़ोन पे आएगा जाएगा वो सब रिकॉर्ड होते रहेगा, ठीक है। अगर आप सेलेक्टेड नंबर क्लिक करते हैं तो आपको कस्टम लिस्ट पर कोई एक नंबर ऐड करना होगा। यहाँ पर मान लीजिए आप इस नंबर को ऐड करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर एक ही नंबर को ऐड करना था, तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ। ये हो गया एक नंबर और टिक कर दिया, तो ये जो नंबर है यहाँ पर आ जाएगा। तो अभी जब भी ये नंबर से आप बात करेगा कस्टम लिस्ट पे जो नंबर है तो वही कॉल रिकॉर्ड होते रहेगा, ठीक है। अगर आप नीचे देखें अननोन नंबर्स के लिए भी है, डायरेक्टोरी के लिए भी है। तो आपको अगर इनमें से कोई भी यूज़ करना है तो बस बटन्स को ऑन करके आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन दोस्तों मैं हमेशा यूज़ करता हूँ ऑल नंबर्स, क्योंकि क्योंकि दोस्तों ऑल नंबर यूज़ करने से कभी कोई अर्जेंट रिकॉर्ड होते हैं तो वो भी अपने आप हो जाते हैं। तो ये तो दोस्तों था आपका ऑटोमेटिक रिकॉर्ड ऑप्शन। लेकिन आप यदि इसको ऑन ना कर, आ, इसको ऑन नहीं करते अगर, ठीक है, तो आप यहाँ पर जाइए, किसी को भी कॉल कीजिए और उसके बाद दोस्तों
रिकॉर्डिंग का ऑप्शन यहाँ पर है, ठीक है। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर तो रिकॉर्ड जो लिखा हुआ है।
क्लिक करके आप कॉल रिकॉर्ड कर सकते हैं मैनुअल तरीके से। तो यह था दोस्तों आपका कॉल रिकॉर्डिंग सेटिंग। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, थैंक्स फॉर वॉचिंग।